मेरे प्यारे देश्वासियों, मन की बात में हम ऐसे देश्वासियों के प्रयासों को सामने लाते हैं, जो निस्वार्थ भावना के साथ समाज को, देश को ससक्त करने का काम कर रहे हैं। ऐसे में तिन दिन पहले जब देश्व ने पद्म पुरसकारों का एलान किया है, तो मन की बात में ऐसे लोगों की चर्चा स्वाभाविक है। इस बार भी ऐसे अनेकों देश्वासियों को पद्म सम्मान दिया गया हैं, जिनोंने जमीन से जूड कर समाज में बड़े बड़े बड़लाव लाने का काम किया है। इन इंस्पाइरिंग लोगों की जीवन यात्रा के बारे में जानने को लेकर, देश भर में बहुत उत्सुकता दिखी हैं। मिड़िया की हेडलाइन से दूर, अकबारों के फ्रंट पेज से दूर, ये लोग बिना किसी लाइम लाइट के समाज सेवा में जुटे थे। आइसे लोगों की हर तरफ चर्चा हो रही हैं। लोग उनके बारे में जादा से जादा जानने के लिए उत्सुक हैं। पद्मपुरसकार पाने वाले ये अधिकतर लोग अपने अपने क्षेत्र में काफी अनूठे काम कर रहे हैं। जैसे कोई एमिलन्स सर्वीस मुहया करवा रहा है, तो कोई बे सहारों के लिए सीर पर छत का इंतजाम कर रहा है। कुछ ऐसे भी हैं जो हजारों पैड लगा कर प्रकृती सवरक्षन के प्रहासों में जूटे हैं। एक ऐसे भी हैं जिनोंने चावल की छेसो पचास से अधिक किस्मों के समरक्षन का काम किया है। एक ऐसे भी हैं जो ड्रग्स और सराब की लट की रोकथाम के लिए समाज में जागरूपता फैला रहे हैं। कई लोग तो सेल्फ हेल्फ ग्रूप विशेश कर नारी शक्ति के अभ्यान से लोगों को जोडने में जूटे हैं। देश वास्यों में इस बात को लेकर भी बहुत प्रसंदता है कि सम्मान पाने वालों में तीस महिलाएं हैं। ये महिलाएं जमिनी स्तर पर अपने कारियों से समाज और देश को आगे ले जा रही हैं। साथियों पद्म सम्मान पाने वालों में हर किसे का योगदान देश वास्यों को प्रेरित करने वाला है। इस बार सम्मान पाने वालों में बड़ी संख्या उन लोकों के हैं जो सास्त्रिय नृत्य, सास्त्रिय संगीत, लोक नृत्य, थियेटर और बजन की दुनिया में देश का नाम रोशन कर रहे हैं। प्राकृत, मालवी और लंबाडी भाषा में बहुती शांदार काम करने वालों को भी ये सम्मान दिया गया है। मुझे इस बात की बहुत खोशी है कि पिछले एक दसक में पद्म सम्मान का सिस्टेम पूरी तरह से बदल चुका है। अब ये पीपर्स पद्मा बन चुका है। पद्म सम्मान देने की ववस्ता में कई बडलाव भी हुए हैं। अब इसमें लोगों के पास खुद को भी नॉमिनेट करने का मौका रहता है। यही वज़य हैं कि इस बार 2014 की तुल्ना में 28 गुना ज्यादा नॉमिनेशन प्राप्त हुए है। इससे पता चलता है कि पद्म सम्मान की प्रतिष्टा, उसकी विश्वस्तियता, उसके प्रति सम्मान हर वर्ष बढ़ता जा रहा है। मैं पद्म सम्मान पाने वाले सभी लोगों को फिर अपनी शुपकामनाई देता हूं।